हलो आप वीडियो में बेलकम बाक टू मैं चैनल और मेरी ओर से आप सभी को प्यार भरी निमस्कार तो आज की जो वीडियो है वो काफी इंफोर्मेशन वाली होने वाली है I hope आप लोग अच्छे ही होंगे तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि को अपने से के ऊपर इसको अपलाई करना होता है वाट करना है कर हो हमें कितने यूज करना है किना धर तक उसको रखना है और कब हमें अपने धूरिपर लाई करना है और कहां-अपलाइ करना है, कितने टाइम तक उसको अपनी फेस के उपर रखना है, तो हम यहां पे ब्लीच ले रही हूँ, ब्लीच कॉनसे ले री हूँ, वह मैं रेकमेनल नहीं करूँगी, क्योंकि नहीं किलें। कि नहीं पर किसी ब्रैंड का पूरी वीडियो देखीगा, अगर आप में चैनल पे नए आये हैं, तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब टो अगर चैनल, और शेयर इट, तो लेट्स गो, स्टाइट तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक बाउल चाहिए, बाउल क्लीन और ड्राइ होना चाह तो उसको ड्राइ कर लेना, तो उसके बाद आप लोग एक क्रीम, ब्लीच की क्रीम लेनी है, इसमें आपने दो स्पैचुला एड़ करने हैं भरके, यह फेस के लिए काफी है, दो स्पैचुला, इससे जादा अगर आप लेना चाहते हो, हाथो पैरों पे लगाना चाहते हो तो आप इसमें आड़ कर सकते हो, दो स्पैचुला के लिए हमें अक्टिवेटर चाहिए, तो यह कितना डालना है हमने, यह दो पिंच डालना है, सिरफ दो पिंच, एक, यह हो गई, दो, इससे जादा नहीं डालना है, तो इससे क्या होगा, जो हमारी स्कीन है, वो डैमेज हो जाएगी, तो यह मैं रख देती उस साइड में, अभी इसको हम क्या करेंगे, मिक्स करेंगे, मिक्स अच्छे से करना है, ताकि जो एक्टिवेटर है, क्रीम में अच्छे से डिजॉल हो जाए, तो आप जैसे देख सकते हैं, यह इसमें अपना एक्टिवेटर ने कलर इस कि इसमें एक्टिवेटर जो है मिक्स हो गया है तो यह मिक्स हो गया है एक्टिवेटर स्क्रीम में अब क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सेटल होने देंगे इसको हम थोड़ी देर के लिए सेटल होने देंगे दो मिनिट तक इसको ऐसे रखेंगे क्योंकि जो एक्टिवेटर ह अपने बालों को टाइब कर लीजिये, क्योंकि आप अपने बालों को टाइब कर लिजिये. और आम पर ना लग जाए तो उससे क्या होगा जो हमारे बालों का कलर है वह भी चेंज हो जाएगा तो हमें बालों को टाइप करें बाल आपके फेस के ऊपर नहीं आने चाहिए तो हो सकता है तो आप बैंड भी लगा लीचे तो दो मिनित के लिए हम वेट कर रहे हैं तो अभी हम क्या करेंगे अपने फेस के उपर अपलाई करेंगे अपलाई कैसे करना है जिस साइड को हमारे हेर्स की घ्रोथ है नीचे को उस साइड को अपलाई करना है उपर को अपलाई नहीं करना है उपर वाली साइड को अपलाई बिल्कुल नहीं करना है तो क्या होगा उससे जो हमारे बाल है उनकी डायरेक्शन होगी चेंज हो जाएगी और वो अच्छे नहीं दिखेंगे ऐसे तीखे तीखे से फेस के उपर दिखाई देंगे जैसे हेर होते हैं वैसे दिखाई देते हैं तो जिस साइड को हमारे हेर की डायरेक्शन है तो उस साइड को हमने ब्लीच को अपलाई करना है तो दो मिनेट हो चुके हैं तो अभी मैं यहां आपको अपलाई करके बताऊंगी कि कैसे करना है तो जैसे आप देख सकते हैं सबसे पहले अपने face को clean करना है अच्छे से face को धोना है wash कर लेना है wash करने के बाद आपने face को dry कर लेना है dry करने के बाद आप ये bleach को अपने face के ओपर apply कर सकते हैं तो अभी मैं अपलाई करूंगी जो ये वाले हेर्स होते हैं तो इन सारे हेर्स को आपने ब्लीच नहीं करनी होती है कुछ लोग क्या करते हैं यहां यहां तक ब्लीच कर लेते हैं वो बहुत गंदा नजर आता है तो यह जो हमारे hairs होते हैं तो यहां से हम इस direction को करेंगे अभी मैं आपको लगा के दिखाऊंगी नीचे की direction hairs की growth है उस side को ही आपने apply करना है यहीं से start कीजिएगा क्योंकि ज़्यादा तर bleach main बनी होते है इन parts के लिए इन parts के लिए और जो हमारा forehead उस part के लिए यहां पे भी हमें apply नहीं करना है तो अभी मैं आपको बताती हूँ कि कैसे apply करना है जैसे कि आप देख रहे हैं मैं कैसे लगा रही हूं किस direction में लगा रही हूं तो उसी direction में आपने apply करना है याद रखियेगा जो activator है आपने जादा नहीं डालना है इसमें तो उससे क्या होते हैं क्योंकि इसमें chemicals होते हैं तो उससे क्या होते हैं जो हमारी skin है वो damage हो सकती है सिर्फ दो पिंच activator आपने cream में add करना है कितनी cream में add करना है two spatula cream के लेने है और दो पिंच आपने activator के लेने है अपने ये eye area के under बिल्कुल नहीं लगानी है आपने इतना difference रखना ही रखना है आपने जितना मैंने रखा है यहाँ पे कुछ लोग क्या करते हैं यहां तक भर भर के लगा लेते हैं अपनी nose के around nose के around आप लगा सकते है nose की जो dirt होती है वो भी यहाँ पे निकल जाएगी जो हमारी pores है वो clean हो जाएगी यहाँ पे हमने apply करने है यहाँ पे भी hairs आते है होते ही है चोटे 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 है सब को यहाँ पे आपने apply करने है तो यही आप भी आपने cover कर लेना है neck का क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे difference फिर अलग लगेगा तो यहाँ पे भी आपने क्रीम को अपलाई कर लेना है तो बाकी आपने यहां forehead पे भी लगाना है forehead पे अपने ध्यान से लगाना अपने बालों पे मत लगा लेना तो यह हो गया हमारा forehead ध्यान रखिएगा कि ध्यान से लगाना है यह eyebrow के उपर नहीं लगाना है इस से थोड़ा difference रखके लगाना है मैं बिना शिशा देखे लगा रही हूं कैमरे में देखके पता नहीं सही लग रही है या नहीं तो यहां पे आप हलका हलका सा हलका हलका सा लेके जाना है क्योंकि यहां पे बाल होते हैं तो उढ़ना लग जाए यहां पे भी अराम से लगाना है आपने ताकि आपके बालों पे ना लग जाए तो आप में क्या करना है नेक पे पार्ट आपका बच जाता है ब्लीच का उसको आप अपने हाथों पे पैरों पे भी लगा सकते हैं क्योंकि यह एक तरह से क्लिंजर का भी काम करता है जो इसमें एक्टिवेटर है वो हमारे जो बाल है उनका कलर जो हमारी स्किन से मैच करवाता है एक्टिवेटर जादा एड़ करने से वो बाल वाइट हो जाते हैं वो स्किन से मैच नहीं कर पाते तो हमारे फेस की उपर बड़े अजीब से नजर आते हैं तो इसलिए उसको सही amount में ही add करना चाहिए तो ये मैंने bleach लगा ली है अब मैंने इसको रखना है 10 से 15 मिनट इससे जादा नहीं रखना है इसके कम भी नहीं रखना है तो इसको रखने के बाद मैं आपको अपना face wash करके दिखाऊंगी कि आप मेरे face के उपर फर्क देख सकेंगे कि आपने पहले का face मेरा देख लिया है अभी इसके बाद आप मेरा face देखेंगे कि आप देख सकेंगे कि face के उपर जो है वो naturally close आ नजर आएगा और जो blackness नजर आ रही थी वो भी थोड़ी light हो जाएगी दाग दब्बे भी कम हो जाएगे यह होगा इस bleach की, इस cream की वज़ा से एक्टिवेटर की वज़ा से जो हमारे face के hairs है वो brown हो जाएगे हमारी skin के color के हो जाएगे तो याद रखिएगा कि accurate amount नेनी है इसकी तो अभी 10 minute का वेट कर लेते हैं तो मिलते हैं 10 minute बाद तो बने रही तो यहाँ पर मैंने अपना face wash कर लिया है तो आप difference देख सकते हैं अभी का face मेरा और पहले का face काफी changes है जो मेरे hairs थे यहाँ पर black black से वो brown हो चुके हैं और जो दाग धब्बे थे वो भी काफी हद तक light हो चुके हैं तो यह precaution है 10-15 minute बाद धोने के बाद अपने face को अच्छे से साफ करके wash कर लीजिए और उसके बाद आपने कुछ भी apply नहीं करना है अपने face के उपर ना soap लगाना है कम से कम आपने 24 घंटे ऐसे ही अपने face को रखना है और सिर्फ सादे पानी से धोना है गरम पानी नहीं यूज करना है नॉर्मल पानी से अपने face को धोना है तो यह है accurate amount how to do bleach on our face अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा कमेंट करके जरूर बताईएगा कि कैसी लगी आपको यह वीडियो also subscribe to our channel thank you so much तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और information के साथ